हेलो फ्रेंड, गुड मॉर्निंग। मैं आशा अपने गार्डन में आपका स्वागत करती हूँ। फ्रेंड, आप लोग कैसे हैं? आज मैं आपको marigold की रिपोर्टिंग करना बताऊंगी। उसके लिए आप मेरे वीडियो में बने रहिएगा। मैं आधुनिक तरीके से बताऊंगी कि एक प्लांट से दो प्लांट या तीन प्लांट कैसे तैयार करें और आपका पौधा बुशी भी हो जाएगा, घन, पूरा घना हो जाएगा और हैवी मात्रा में फूल आएंगे, उस पर और अधिक ब्रांचें आएंगी। और उसकी मैं मिट्टी तैयार करना बताऊंगी कि मिट्टी भी अच्छी रहेगी तभी तो फूल वगैरह आएगा। तो मिट्टी भी मैं आज आपको तैयार करना बताऊंगी और उसमें मैं कौन सा फर्टिलाइज़र डाली हूँ ये भी बताऊंगी, कितने इंच के गमले में मैं लगा रही हूँ वो बताने वाली हूँ। तो आप मेरे वीडियो में बने रहिएगा, कहीं नहीं जाइएगा। तो चलिए मैं दिखाती हूँ कि मैं कितने इंच के गमले में लगा रही हूँ ताकि आप भी लगा लीजिए। ये नौ इंच का गमला है और देख लीजिए मैंने चार गमले लिए हैं। सबसे पहले गमले का ये चेक कर लीजिएगा कि ड्रेनेज सिस्टम है कि नहीं गमले में, तब इसमें लगाइएगा। तो देखिए मेरे गमले में ड्रेनेज सिस्टम बहुत ही अच्छा है। गमले का उचित चुनाव बहुत ज़रूरी होता है किसी भी प्लांट के लिए, तभी उस पर फूल वगैरह आते हैं। जब तक उसमें से पानी नहीं अच्छे से निकलेगा तो कोई भी प्लांट अच्छे से नहीं चलता है। तो चलिए मैं मिट्टी दिखाती हूँ। तो देखिए ये मेरी मिट्टी है, बहुत ही वेल ड्रेन मिट्टी है। आ, ये मेरी मतलब पहले से तैयार की हुई मिट्टी है। तो मैंने इसमें केचुए की खाद डाली है और मैंने सड़ी हुई गोबर डाली है, जो सड़ी हुई गाय की गोबर होती है वो डाली है, धान की भूसी डाली थी इसमें और गार्डन की मिट्टी है और मेरी इसमें कुछ बालू का हिस्सा है और कुछ ये वो आते हैं कोकोपीट है, सब मिक्स करके मैं मिट्टी पहले ही तैयार करके रखी थी आ, इस प्लांट को लगाने के लिए। तो आप देख सकते हैं कितनी भुरभुरी है, इसमें जो भी पानी पड़ेगा वो आसानी से छन के निकल जाएगा, बिल्कुल जकड़ेगा पकड़ेगा नहीं जड़ों को। तो आप देख सकते हैं कितनी अच्छी है। तो आप भी इसी तरीके से तैयार करिएगा और जब तैयार करिएगा तो उसमें आप उसमें गोबर की खाद ज़रूर डाल दें, इससे पौधा हैवी विकास करता है। तो चलिए बताते हैं क्या करना है। तो सबसे पहले इस गमले के ड्रेनेज सिस्टम पे ये छोटा सा ये टुकड़ा रखेंगे ताकि जो भी मैं पानी डालूं वो छन कर निकल जाए और मेरा पॉटिंग मिक्स बाहर ना निकले, मेरा फर्श ना ख़राब हो। उसके बाद चलिए मैं इसमें अब मिट्टी डालती हूँ। अब मैं इस गमले के आधे हिस्से मिट्टी भर दूँगी, उसके बाद तब मैं एक एक प्लांटर को इसमें लगाऊंगी। तो आप देख सकते हैं कि मैं इसमें मिट्टी को भरे भर रही हूँ। तो चलिए आप भी ऐसे ही भर लीजिएगा। आधी मिट्टी भर जाने के बाद उसमें तब प्लांटर प्लांट लगाने से वो बेहतर अच्छे से विकास करता है। तो मैं गमले के आधे हिस्से भर रही हूँ क्योंकि ये इसकी जड़ें ज़्यादा गहरी नहीं होती हैं, लेकिन ये होती हैं गहरे पूरे, जड़ें तो गहरी नहीं होती हैं, लेकिन जो जड़ें होती हैं पूरे गमले के नीचे तक चली जाती हैं, बहुत हैवी मात्रा में इसकी जड़ें बनती हैं। तो चलिए मैं इस गमले का, अरे इस प्लांट के कैरी बैग से निकाल के फिर दिखाती हूँ। एक एक कैरी बैग से निकालूंगी उसके बाद तब चलिए। तो ये देख सकते हैं मैंने कैरी बैग से निकाल लिया है और उसके बाद आधी आधी मिट्टी मैंने सबकी तोड़ दी है। ये फ़ायदा होता है कि आधी मिट्टी टूट जाएगी तो ये थोड़ी सी मिट्टी जो हल्की फुल्की सख्त होगी वो सॉफ्ट हो जाएगी।
तब मैं इसमें थोड़ी सी और इसमें केचुए की खाद डाल दे रही हूँ ऊपर से, ताकि जो ये मैंने जो गेंदा है उसकी मिट्टी तो मैंने छेड़ी नहीं है तो थोड़ा उसको भी अच्छे से ऊर्जा मिल जाएगी और अच्छे से उसको, उसका भी विकास होगा। तो मैं इसमें पूरे अच्छे से अब मिट्टी भर ले रही हूँ। तो आप देख सकते हैं मैंने इसमें तीन प्लांटर लगाया और अच्छे से मिट्टी भरने के बाद मैं अब इस सारी मिट्टी को अच्छे से दबाऊँगी। तो चलिए सबसे पहले मैं इसको बराबर कर लेती हूँ। अब मैं इसको अच्छे से दबा रही हूँ फ्रेंड, ताकि कोई भी मेरा जो प्लांट है वो सूखे ना, जो भी इसका मतलब रूट जो है उसको हवा ना लगे। तो उसके लिए आप पहले, सबसे पहले उसको अच्छे से दबा दीजिएगा किसी खुरपे से, चाहे किसी भी वज़नदार चीज़ों से, ताकि आपका जो मिट्टी है वो हवा ना लेने पावे। बाद में देखिए खुदाई वगैरह करिए, मिट्टी को हवा लगे तो कोई दिक्कत नहीं होती, लेकिन जब न्यू प्लांट लगाते हैं तो उसके न्यू प्लांट की जड़ों तक हवा का घुसना नहीं चाहिए। अब उसके बाद मैं क्या करूँगी, जो ये जितने मैंने प्लांट लगाए हैं सबकी मैं कटिंग कर दूँगी। कटिंग करने से बहुत ज़्यादा ये पौधा बुशी हो जाएगा और एक ब्रांच से चार ब्रांच निकलेंगे और जो भी मैंने कटिंग की है उसको भी लगा दूँगी। तो ये मेरा पूरा गमला तैयार हो जाएगा। तो तीन प्लांट से मेरा सात प्लांट तैयार हो चुका है। आप अभी दिखाऊँगी मैं। सबसे पहले चलिए इसकी पत्तियों को मैं तोड़ लेती हूँ, उसके बाद मैं काउंटिंग करके आपको दिखाऊँगी। तो एक एक करके मैंने सबकी पत्तियों को तोड़ लिया है। उसके बाद चलिए दिखाते हैं कितने इसमें पीस हैं। ये मैंने टोटल काउंट किया था तो छः पीस थे। अब चलिए एक एक को मैं अच्छे से होल करके और इसी में मैं एक एक प्लांट को अच्छे से उसी में दबा दूँगी और ये मेरा न्यू प्लांट अच्छे से तैयार हो जाएगा। बाद में मैं चाहूँ तो इसको निकाल के दूसरे गमले में भी डाल सकती हूँ और नहीं तो इसी में भी छोड़ दूँगी तो कोई दिक्कत नहीं है। और मेरा न्यू प्लांट तैयार हो जाएगा। और इसमें जितना अटेगा उतना ही लगाऊँगी, बाकी मैं किसी कैरी बैग में प्लांट जो मैं कटिंग काटी है उसको लगा दूँगी। तो देख सकते हैं एक एक कटिंग को मैंने लगा दिया है और एक कटिंग को मैं बीच में लगा दूँगी, जो बीच में स्पेस बचा है वहाँ स्पेस ना रहे। और इसके बाद देखिएगा मेरा ये कितना पौधा बुशी हो जाएगा, घना हो जाएगा। एक प्लांट से कितने प्लांट तैयार हो गए तो आप देख सकते हैं। तो मल्टीप्लाई मैंने किया है बहुत अच्छे से। और ये जब गमला ये तैयार हो जाएगा, अच्छे से फूल देने लगेगा तो मैं आपसे ज़रूर शेयर करूँगी। तो आप भी ऐसे करिए, अगर एक प्लांट ला रहे हैं तो उससे तीन प्लांट आप तैयार करिए ही करिए। उसकी छोटी छोटी कटिंग काट के ऐसे लगा दीजिए। उसके बाद उसमें अच्छे से पानी डाल दीजिएगा पूरा, ताकि वो पूरा उसकी जड़ों तक पानी पहुँच जाए और पौधा उसी में सेट हो जाए। तो देख सकते हैं। अब फ्रेंड इसको क्या करिएगा कि मैंने लगा दिया तो इसको सेमी शेडी एरिया में रख दीजिएगा। और जो भी इसका कैरी बैग बचा है मैं इसमें सब कटिंग वगैरह लगा दूंगी। जो भी इसके एक्स्ट्रा कटिंग बचेंगे तो मैं इसी में लगा दूँ। वीडियो पसंद आए तो please like, subscribe, comment and share जरूर करें। Thank you.